सभी विद्यार्थियों का साहित्य क्लासेज चैनल में हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, कल अपने बातचीत हुई थी परीक्षा से संबंधित कि परीक्षा कब होगी, क्या होगी और हम तैयारी करें तो कैसे करें, इसके बारे में हम जान रहे थे। बहुत सारे विद्यार्थियों के कमेंट्स भी आए, बहुत सारे विद्यार्थियों ने कहा भी कि सर आप लाइव होके और हमें पढ़ाएं और हमारा रिवीजन है वो पाठ दर पाठ यानी एक एक पार्ट के रिवीजन करवाएं। बहुत सारे विद्यार्थियों ने ये भी कहा कि हमें इस प्रकार रिवीजन करवाएं जैसे छोटे प्रश्न फिर बड़े प्रश्न, जैसे छोटे प्रश्न एबीसीडी वाले प्रश्न और फिर आपने जैसे अति लघुत्तरात्मक, फिर लघुत्तरात्मक, फिर निबंधात्मक। अब लॉकडाउन का टाइम है, आप घर पे ही हैं, तो मैंने ये आज सोचा कि जैसे मैं आपके लिए एक छोटा सा एक वीडियो बनाऊं जिसमें एबीसीडी के प्रश्न शामिल करूं और उसके माध्यम से मैं आपसे जानूं कि आप इससे कितना सीख रहे हैं। यदि आप ये चाहते हैं कि एक पाठ पूरा पाठ हो जिसमें उस पाठ से संबंधित एबीसीडी के प्रश्न भी हो, अति लघुत्तरात्मक भी हो और उस पाठ से संबंधित लघुत्तरात्मक भी हो और उस पाठ के निबंधात्मक प्रश्न भी शामिल किए जाएं, उसके संबंध में भी आप अगर चाहें तो वैसे भी हम पढ़ सकते हैं। अब लाइव क्लास की मैंने आज कोशिश की। लाइव क्लास में क्या है कि यहाँ पर थोड़ा नेट कम रहता है तो लाइव क्लास है वो थोड़ी मैनेज कम हो पा रही थी। वैसे मैं कोशिश कर रहा हूँ और जो ही संभव हो जाएगा तो अपने ग्रुप में मैं आपको बता ही दूंगा। आज का जो वीडियो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण भी है आपके लिए। छोटे छोटे प्रश्न हैं और उन छोटे छोटे प्रश्नों से आप बहुत कुछ सीखेंगे। उसमें सरलार्थ भी बताया गया है, सारांश भी बताया गया है। तो अपन क्या करेंगे, इसमें जैसे पार्ट वार भी ले सकते हैं। एक पार्ट, जैसे पहला पार्ट लिया कबीर वाला, और उस कबीर वाले पार्ट में जितने भी एबीसीडी के प्रश्न बनते हैं, अति लघुत्तरात्मक के बनते हैं, लघुत्तरात्मक के बनते हैं, निबंधात्मक के बनते हैं, वो प्रश्न भी जैसे अपन लॉकडाउन में, मेरा ये विचार है कि अपन लॉकडाउन में अपन इस ये जो अपना हिंदी साहित्य है, हिंदी अनिवार्य है, राजनीति विज्ञान है, इंग्लिश है, इनका हम एक बार रिवीजन कर लें। तो रिवीजन के लिए अब देखते हैं आप कैसा इसका सहयोग करते हैं। यदि आपने चाहा आप इसमें अपनी योग्यता भी हासिल कर सकते हैं। जैसे मान देख सकते हैं कि भाई मैं मुझे कितना आता है इनमें से। ऐसे प्रश्न शामिल किए गए हैं जो बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं और वो परीक्षा में आने लायक भी हैं। तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अपने वीडियो में आप आपके लिए जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है उस व्हाट्सएप ग्रुप के नंबर भी वीडियो में दिए गए हैं, वहाँ से आप व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आपके लिए और भी बहुत सारे टिप्स भी बताए गए हैं वीडियोस में कि आप, आपको पढ़ाई के लिए क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। और वैसे संपूर्ण पाठ्यक्रम अपलोड किया गया है, उस पाठ्यक्रम को भी आप वहाँ से देख सकते हैं। तो अब तो हम केवल प्रश्न प्रश्न पढ़ रहे हैं कि भाई आज कैसा प्रश्न है, आज हम कौन सा प्रश्न पढ़ेंगे, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो सिर्फ प्रश्नोत्तर वीडियोज़ है। और यदि मान लो ये चाहें कि मुझे वो फलां व्याख्या देखनी है, उस कविता की व्याख्या देखनी है, उस पाठ का सारांश देखना है, तो उससे संबंधित वीडियो है वो अपने इस चैनल पर उपलब्ध हैं, आप वहां से देख सकते हैं। पूरा पाठ्यक्रम अपलोड है। तो उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। आप मुझे कमेंट करके या व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होकर के मुझे बताएं कि अपन कैसे शुरू करें। या तो जैसे मान लो छोटे प्रश्न बना लिए जाएँ, पहले एबीसीडी वाले सभी पाठों के बना लिए जाएँ, फिर अति लघुत्तरात्मक बना लिए जाएँ, और फिर लघुत्तरात्मक, फिर निबंधात्मक, इस प्रकार के इनके पीडीएफ भी मैं आपको भेज दूंगा। तो आप अधिक से अधिक इस चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल से जुड़ भी जाएं। तो आइए अपन शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो लॉकडाउन में रिवीजन। क्या शुरू करते हैं अपने आ, ये शीर्षक होगा लॉकडाउन में रिवीजन। आइए शुरू करते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, देखिए कि आपने कल कहा था, यानी जो अपना जो वीडियो जारी हुआ उस वीडियो में मैंने आपसे अनुरोध किया था कि आप अपन लाइव क्लासेस पढ़ाएं या अपन जैसे मान लो नोट्स के माध्यम से पढ़ें, या जैसे मान लो एक एक पार्ट का हम रिवीजन करें। तो आप सभी विद्यार्थियों ने ये कहा था कि सर हमें रिवीजन करवाएं, और रिवीजन भी वो किस प्रकार करवाएं, रिवीजन भी इस प्रकार करवाएं कि जैसे मान लो छोटे प्रश्न बड़े प्रश्न इस प्रकार करवाएं। तो आपके लिए मैं पहला वीडियो, ये छोटा ही वीडियो है, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है। वैसे मैं अभी गांव में आया हुआ हूँ, तो क्या है कि मेरे जो जितने भी जो डिजिटल बोर्ड वगैरह हैं वो तो वहीं रह गए हैं। तो इसलिए मैं ये सोचता हूँ कि आपके लिए एक मोबाइल के माध्यम से ही वीडियो बना करके भेजूँ, और फिर आप उस पर क्या प्रतिक्रिया देते हैं उसके आधार पर अपन तय करेंगे कि आगे क्या करना है। तो देखिए अपन शुरू करते हैं। जो आपका जैसे ये प्रश्न है, पहला प्रश्न देखिए आप, पहला प्रश्न है आपके कि कबीर के अनुसार, कबीर के अनुसार सतगुरु ने हाथ में क्या दिया? ज्ञान का दीपक, वेदशास्त्र का दीपक, लोक मान्यताओं का दीपक और मिट्टी का दीपक। क्या हाथ में दिया? और इसका उत्तर है आपके ज्ञान का दीपक। क्या उत्तर हो जाएगा? क्या हो जाएगा? ज्ञान का दीपक। अगला प्रश्न देखिए, छोटे छोटे प्रश्न है और इससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा और आपके लिए अच्छा भी रहेगा। कबीर के अनुसार सतगुरु कैसे प्राप्त होते हैं? ज्ञान प्रकाशित होने पर, भगवान की कृपा होने पर, शास्त्रों का अध्ययन करने पर, तीर्थ भ्रमण करने पर कैसे भगवान मिलते हैं? यानी ज्ञान प्रकाशित होने पर सदगुरु कैसे प्राप्त होते हैं? यानी ज्ञान प्रकाशित होने पर। ज्ञान प्रकाशित हो जाता है तो हमें ईश्वर प्राप्त हो जाते हैं, गुरु प्राप्त हो जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, कबीरदास ने किस प्रकार की आंधी आने की बात कही है? धूल भरी आंधी, ज्ञान की आंधी, तेज आंधी और कूड़ा करकट उड़ाने वाली आंधी। कैसी आंधी आने की बात कही है? और वो आई है ज्ञान की आंधी। संतों आई ज्ञान की आंधी रे, है ना? आपके जो पद है उस पद में से ये प्रश्न लिया गया है। अगला प्रश्न देखिए, कबीर के अनुसार करतार को पाने का एकमात्र उपाय है। क्या उपाय है? मन लगाकर माला फेरना, तीर्थ यात्राएं करना, योग साधना करना, आपा अर्थात अहंकार त्याग देना। यानी इसका उत्तर है घ, अहंकार त्याग देना। जो अहंकार त्याग करके और जो ईश्वर को प्राप्त स्मरण करता है वही व्यक्ति ईश्वर को प्राप्त कर पाता है। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपके, कबीर ने काल की पास किसे बताया है? सांसारिक सुखों को, जब तप की आराधना को, राम के अतिरिक्त किसी अन्य चिंतन को, मृत्यु को। तो राम के अतिरिक्त किसी अन्य चिंतन को, यानी जो है वो इन्होंने काल की पास बताया है। राम के अतिरिक्त, ईश्वर के अतिरिक्त। राम का मतलब है यहाँ पर ईश्वर, निर्गुण ईश्वर की बात कहते हैं ये। अगला प्रश्न देखिए, काहेरी नलिनी तू कुमलानी, तेरी ही नाल सरोवर पानी, ऐसा आपके पद है। उस पद में नलिनी किसका प्रतीक है? कमल के फूलों का प्रतीक है, जल में उगने वाले फूलों की प्रतीक है, दुखी लोगों की है, जीवात्मा की है। तो किसके प्रतीक है? और वो प्रतीक है आपके जीवात्मा की प्रतीक है। किसकी प्रतीक है? जीवात्मा की प्रतीक है। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, ज्ञान की आंधी का क्या आशय है? ज्ञान की आंधी का क्या अर्थ है? ढेर सारा ज्ञान प्राप्त करना, ज्ञानियों की बाढ़ आ जाना, आंधी का, आंधी आने के पूर्व ज्ञान हो जाना, चित्त में ज्ञान का उदय हो जाना। ज्ञान की आंधी का मतलब है चित्त में ज्ञान का उदय हो जाना। क्या अर्थ है? चित्त में ज्ञान का उदय हो जाना। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपके कि कबीर भक्तिकाल की किस भक्ति धारा के प्रतिनिधि भक्त कवि माने जाते हैं? राम भक्ति धारा, कृष्ण भक्ति धारा, ज्ञानाश्रयी भक्ति धारा, ज्ञानाश्रयी निर्गुण धारा और प्रेमाश्रयी सूफी धारा। तो ज्ञानाश्रयी शाखा के निर्गुण भक्ति धारा के ये प्रमुख प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं। तो इसका उत्तर होगा आपके गए। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, मंदोदरी ने रावण से सीता के विषय में क्या कहा? क्या कहा था कि उसे सम्मान दो, उसे सुरक्षा प्रदान करो, सचिव के साथ राम, सचिव के साथ राम के पास भिजवा दो, उससे कटु व्यवहार के लिए क्षमा मांगो। तो उसने क्या कहा था कि सचिव के बाद सचिव को बुला करके और सीता जी को, माँ सीता को श्री राम के पास भिजवा दो। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके गए, सचिव के साथ राम के पास भिजवा दो। अगला प्रश्न देखिए आपके, मंदोदरी ने राम और रावण में अंतर बताया है। क्या अंतर बताया है? समुद्र और सरोवर के समान, हाथी और कुत्ते के, के समान, आकाश और पाताल के समान, सूर्य और जुगनू के समान। तो सूर्य और जुगनू के समान इन्होंने अंतर बताया है। क्या अंतर बताया है? सूर्य और जुगनू के समान इन्होंने अंतर बताया है। अगला प्रश्न देखिए, रावण का तीनों लोकों में यश होता। बहुत अच्छे प्रश्न है। रावण का तीनों लोकों में यश होता यदि वह राम पर विजय प्राप्त कर लेता, मंदोदरी की सीख मान लेता, हनुमान को बंदी बना लेता, या सीता को अपनी पटरानी बना लेता। इनमें से कौन सा सही है? मंदोदरी की सीख मान लेता। क्या होगा? मंदोदरी की सीख मान लेता। तो ये इसमें उत्तर हो जाएगा इसका ख। अगला प्रश्न देखिए, मंदोदरी ने विश्वरूप रावण के मुख और जीभ को किसके समान बताया है? सागर सरस्वती के समान, अग्नि वरुण के समान और ब्रह्मा तथा काल के समान, सूर्य और अश्विनी के समान, मुख और जीभ को किसके समान बताया है? तो इसमें इसका उत्तर होगा आपके अग्नि तथा वरुण के समान। किसके समान? अग्नि तथा वरुण के समान। देखिए प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी की सुविधा के लिए nine six one zero one zero two zero eight two nine five इन पर आपके व्हाट्सएप ग्रुप का निर्माण भी किया गया है और व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आप सभी के लिए व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है, जिसमें जो भी परीक्षा से संबंधित या जैसे कोई पीडीएफ वगैरह है वो उस ग्रुप में शेयर की जाती है। तो आप इन नंबरों को अपने पास ले लें और आप इस, इसके माध्यम से पूछ भी सकते हैं। बहुत सारे विद्यार्थी ऐड भी हैं, जैसे मान लो अपने पाँच सात ग्रुप बने हुए हैं, उन पाँच सात ग्रुप में बहुत सारे विद्यार्थी ऐड भी हैं, आप भी ऐड हो सकते हैं जो विद्यार्थी चैनल के नए हैं। तो आप इसको सब्सक्राइब अवश्य कर रहे हैं। सब्सक्राइब करने पर आपके लिए क्या है कि इसका जो नोटिफिकेशन है वो शीघ्र ही आपके मोबाइल पर आ जाता है और आप उसे देख लेते हैं। देखिए अभी लॉकडाउन का टाइम है और इस लॉकडाउन के टाइम में हम धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा यदि रिवीजन करते रहेंगे तो अपने लिए हम भूलेंगे नहीं। तो चलते हैं अगले प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न है आपके, मंदोदरी के अनुसार राम के बाण का प्रभाव कौन जानता था? जयंत, परशुराम, मारीच, खरदूषण। तो इसमें उत्तर क्या है? मारीच। वैसे जयंत भी जानता था, यानी क और ग दोनों ही है इसके उत्तर, के भी है और ग भी है, जयंत भी जानता था। इसका अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपके कि बादशाह ने रहीम को कौन सी उपाधि से विभूषित किया? बादशाह ने कौन सी उपाधि से? सूबेदार की उपाधि से, मीर की उपाधि से, खान खाना की उपाधि से, मिर्जा खान की उपाधि से। किससे? खान खाना की उपाधि से। किससे विभूषित किया था? खान खाना की उपाधि से। अब्दुल रहीम खान खाना लिखा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, इंदव भाल का अर्थ क्या है? इंदव भाल का अर्थ इंद्र का, इंद्र का मस्तक, इंद्र का भाग्य, चंद्रमा का भाल, भगवान शिव। तो इसका उत्तर है आपके भगवान शिव। उसमें है ना, हरिन बनाओ सुर शरीर की जो इंदव भाल, तो इसमें भगवान शिव है इसका उत्तर। अगला प्रश्न देखिए, सच्चे मित्र वे होते हैं, सच्चे मित्र वे होते हैं जो हमारे सगे संबंधी होते हैं, मधुर व्यवहार करते हैं, जो विपत्ति में साथ देते हैं, जो हमारा विरोध नहीं करते हैं। कौन सा सच्चा मित्र होता है? जो हम विपत्ति में हमारा साथ देते हैं वो होते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके गए। अगला प्रश्न देखिए, बारे उजियारो करे बढ़े अंधेरो होय, बारे उजियारो करे बढ़े अंधेरो होय। जैसे इसमें कौन सा अलंकार है? यमक है, एक उत्प्रेक्षा है, एक श्लेष है, एक अनुप्रास है, कौन सा है? तो इसमें यमक अलंकार है। कौन सा है? यमक है, और इसका उत्तर क हो जाएगा, यमक अलंकार है। प्रश्न संख्या आपके हैं अठारह, रहीम के अनुसार कुसंग का प्रभाव किस पर नहीं पड़ता? कुसंग का प्रभाव किस पर नहीं पड़ता? संतों पर, मूर्ख लोगों पर, उग्र लोगों पर, उत्तम प्रकृति वाले लोगों पर, किस पर नहीं पड़ता? तो इसका उत्तर है आपके घ, उत्तम प्रकृति वाले लोगों पर। उसमें कहा है ना कि जिनकी प्रकृति उत्तम होती है, यानी चंदन विष व्यापे नहीं लिपटे रेख भुजंग, तो उत्तम प्रकृति वाले लोगों पर इसका उत्तर घ हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, कवि रहीम ने उपकारी व्यक्ति की तुलना किससे की है? वृक्षों से, नदियों से, बादलों से, मेहंदी बांटने वाले से। तो इसमें उत्तर है इसका घ, मेहंदी बांटने वाले से। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि रहीम ने किस धागे को चटकाकर न तोड़ने की बात कही है? प्रेम का धागा, सूत का धागा, रेशम का धागा, रिश्तों का धागा, और वो है प्रेम का धागा। किस, कौन सा है? प्रेम का धागा, जिसका उत्तर है क। जैसे रहीम ने कहा है ना, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो छिटकाए, टूटे से फिर ना मिले, मिले गांठ पड़ जाए। तो इसमें कौन सा है? प्रेम का धागा है। अगला प्रश्न देखिए, रहीम ने किसकी भक्ति में पदों की रचना की है? किसकी भक्ति में? जैसे भगवान शिव, श्री कृष्ण, माता दुर्गा, श्री राम। वैसे इसमें श्री कृष्ण भी आता है, माता दुर्गा भी आता है। वैसे इस प्रश्न का उत्तर जो है वो ग और के दोनों में से ब और ग। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपके कि यह गौरव की बात कि स्वामी गए, क्या प्राप्त करने के लिए गए? वैराग्य प्राप्ति हेतु, सिद्धि प्राप्ति हेतु, राज्य प्राप्ति हेतु, तीर्थ यात्रा हेतु किसके लिए गए? उसमें है ना लिखा हुआ, सिद्धि हेतु गए स्वामी ये गौरव की बात, पर चोरी चोरी गए यही बड़ा व्याघात। तो इसमें क्या प्राप्त करने के लिए गए हैं? सिद्धि प्राप्त करने के लिए। और यशोधरा क्या कहती है कि जो हमारे पतिदेव हैं उन्होंने हमारी जो भारतवर्ष की जो स्त्रियां हैं उनके गुणों को नहीं सोचा, नहीं जाना कैसे। और वो कहती है कि हम तो वो नारियां हैं जो स्वयं सुसज्जित करके क्षण में प्रियतम को प्राणों के पण में हम ही भेज देती हैं रण में, छात्र धर्म के नाते सखी वे मुझसे कहकर जाते। कितनी अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है। अगला प्रश्न देखिए, मैथिली शरणगुप्त की रचनाओं में कौन सा जो महाकाव्य है? साकेत, यशोधरा, कुरुक्षेत्र, कामायनी। इनमें से वैसे कामायनी ये इनका नहीं है, कुरुक्षेत्र भी नहीं है। साकेत जो है इनका एक महाकाव्य है, राम राम काव्य जिसको हम कह सकते हैं। इसका उत्तर कै हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कै हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, यशोधरा शीर्षक काव्यांश में व्यक्त भाव है, कौन सा भाव है इसमें? उपालंब है, एक पीड़ा है, एक उल्लास है, एक गर्व है। इसमें यशोधरा की पीड़ा व्यक्त की गई है। क्या व्यक्त की गई है? यशोधरा की पीड़ा उसमें बतलाई गई है। यशोधरा है वो अपनी पीड़ा है वो व्यक्त करती है। अगला प्रश्न देखिए, भारत की श्रेष्ठता कविता संकलित है, किसमें संकलित है? जयद्रथ वध में, साकेत में, द्वापर में, भारत भारती में। और ये कौन से काव्य में संकलित है? भारत भारती में, जो कि मैथिली शरणगुप्त के लिए एक राष्ट्र कवि से विभूषित करने वाली सबसे बड़ी जो रचना जो थी वो भारत भारती थी। भारत भारती के आधार पर ही उन्हें राष्ट्र कवि की उपाधि से विभूषित किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, गुप्त जी ने काव्य रचना की है। गुप्त जी ने काव्य रचना की है ब्रजभाषा में, अवधि में, खड़ी बोली में, भोजपुरी में। और गुप्त जी ने रचना की है इसमें खड़ी बोली में। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? गय हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखिए, प्राचीन भारत के निवासी थे। प्राचीन भारत के निवासी कैसे थे? आर्य थे, अनार्य थे, द्रविड़ थे, संताल थे और क्या थे? आर्य थे। क्या थे? आर्य। इसका उत्तर हो जाएगा ख। क्या हो जाएगा? ख। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है आपके, यशोधरा को पीड़ा है कि उसके पति चले गए हैं, सोता हुआ छोड़कर, लक्ष्य बताए बिना, चोरी चोरी, खाना खाए बिना। देखिए आपके उस कविता में लिखा हुआ है कि सिद्धि हेतु गए स्वामी ये गौरव की बात, पर चोरी चोरी गए यही बड़ा व्याघात। तो इसमें क्या है, उत्तर इसका क्या हो जाएगा? गया हो जाएगा, चोरी चोरी। क्या हो जाएगा? गया हो जाएगा, चोरी चोरी। अगला प्रश्न देखिए, कवि के अनुसार प्रकृति का पुण्य तीर्थ स्थल कौन सा है? भारतवर्ष, हिमालय, गंगा, सागर। और प्रकृति का पुण्य तीर्थ स्थल किसको कहा है इसने? भारतवर्ष को ही कहा है। किसको कहा है? भारतवर्ष को ही कहा है। इसका उत्तर क्या होगा? वैसे और भी बहुत सारे प्रश्न हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आज हम यहीं समाप्त कर देते हैं इसको एक बार। और आपकी सुविधा के लिए ये जो नंबर है nine six one zero two zero eight two nine five, इन पर आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपके लिए आने वाले समय में भी जब आप कंपटीशन क्लासेज में जाएंगे, जैसे first year second year final में जाएंगे, तो भी आपके लिए जो हिंदी है, हिंदी साहित्य जो है, हिंदी साहित्य से संबंधित आपको आपका मार्गदर्शन होता रहेगा कॉलेज स्तर पर भी और कंपटीशन स्तर पर भी। तो आप अच्छी तरह से इसको सब्सक्राइब कर लें और इस चैनल को आप अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज हम जैसे पहला ही है लॉकडाउन के बाद ये वीडियो, तो आज हम बस इतना ही।